हेलो स्टूडेंट्स, ये वीडियो class 11th वालों के लिए बहुत महत्वपूर्ण होने वाली है। इस वीडियो में मैं आपको उत्तराखंड बोर्ड class 11th वालों का 2024 का chemistry का पेपर दिखाने वाला हूं और साथ ही इस वीडियो में मैं आपको ये भी बताऊंगा कि ये जो आपका chemistry का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर था 2024 का, इस पेपर में जो क्वेश्चंस आए हुए हैं उन क्वेश्चंस में से ऐसे कौन से क्वेश्चन हैं जो आपके 2025 के एग्जाम में भी रिपीट हो सकते हैं, वो मैं यहाँ पर आपको बता दूंगा। तो आप इस पेपर में बताए गए सभी क्वेश्चंस को chemistry के 2025 के एग्जाम के लिए ज़रूर तैयार रखे जाना, क्योंकि chemistry में ज़्यादातर हमारे 3 नंबर वाले और 4 नंबर वाले क्वेश्चंस रिपीट होते रहते हैं। बहुविकल्पी वाले क्वेश्चंस हमारे अक्सर नहीं पूछे जाते हैं। तो यहाँ से आप 3 नंबर वाले और 4 नंबर वाले क्वेश्चंस को जरूर नोट कर लेना। और अगर आपने अभी तक class 11th वालों के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर जो है हमारे 2024 के मैथ का और फिजिक्स का पेपर अभी तक नहीं देखा है तो दोनों पेपर्स की वीडियो मैं पहले ही चैनल के ऊपर अपलोड कर चुका हूं और दोनों ही वीडियोस का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा। वहां से जाकर आप उन प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर्स को देख लेना और साथ में आप उन प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर्स को अपने दोस्तों के साथ भी जरूर शेयर करना। तो chemistry के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर को स्टार्ट करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो सबसे पहले अगर आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें और सबसे महत्वपूर्ण बेल आइकन को ऑल पर प्रेस कर लें, जिससे क्या है मैं जब भी इसी तरीके से और भी previous year question paper upload करूं तो उसकी नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले जा सके। तो हम देखते हैं इस पेपर में कौन कौन से क्वेश्चन हमारे 2024 के एग्जाम में भी आ सकते हैं। जैसे कि आपको यहाँ पर लिखा हुआ भी दिख ही रहा होगा, वार्षिक परीक्षा 2024, ये हमारा रासायनिक विज्ञान का पेपर है class 11th वालों का। ये हमारा 3 घंटे का होता है और 70 नंबर का होता है। और इसका ये जो पहला क्वेश्चन होता है इसमें हमें 8 बहुविकल्पीय क्वेश्चंस दे रखे होते हैं और 2 क्वेश्चंस हमें अभिकथन और कारण वाले ही दे रखे होते हैं इसी क्वेश्चन के अंदर। तो पहले क्वेश्चन के अंदर आपके टोटल 10 क्वेश्चन हो जाते हैं। तो अब मैं आपको एक एक करके क्वेश्चंस दिखा देता हूँ। ये हमारा पहला बहुविकल्पीय क्वेश्चन है, ये दूसरा और ये तीसरा। तो इसमें जो है आपका समावयवता वाला क्वेश्चन है, ये अक्सर एग्जाम में पूछा जाता रहता है, तो आप इस टॉपिक को ढंग से पढ़ लेना, उससे रिलेटेड एग्जाम में कोई भी क्वेश्चन आए उसको आप आराम से कर लेंगे।
ऐसे ही इसके अगले बहुविकल्पीय क्वेश्चंस हैं जो कि यहाँ पर आपको दिख रहे होंगे। अब मैं आपको आगे इसके बचे हुए क्वेश्चंस और दिखा देता हूँ जो कि आपको यहाँ पर दिख रहे होंगे। अब यहाँ से हमारे अभिकथन और कारण वाले क्वेश्चंस स्टार्ट हो जाएंगे, वो मैं आपको आगे दिखा देता हूँ, जो कि हमारे यहाँ से स्टार्ट हो जाएंगे। और ये इसके ऑप्शन हमें दे रखे हैं, इसके 4 ऑप्शन होंगे, एक ऑप्शन हमें यहाँ पर दे रखा है, 3 ऑप्शन मैं आपको आगे दिखा देता हूँ जो कि आपको यहाँ पर दिख रहे होंगे। और ये दोनों क्वेश्चंस हमारे अभिकथन और कारण वाले हैं, इनको आप नोट कर लेना। और पहली बात, ये क्वेश्चन हर साल नहीं आते हैं, पुराने क्वेश्चंस इसमें नहीं पूछे जाते। अभिकथन और कारण वाले हर साल किसी भी चैप्टर से नए नए क्वेश्चंस आते रहते हैं, इसलिए आप सभी चैप्टर्स को ध्यान से पढ़ लेना, तभी आप इन क्वेश्चंस को कर पाएंगे। अब यहाँ से हमारे निश्चित उत्तरीय वाले क्वेश्चंस स्टार्ट हो जाएंगे, जो कि होते हैं हमारे एक एक नंबर वाले। ये दूसरा क्वेश्चन, तीसरा क्वेश्चन, चौथा क्वेश्चन, पांचवा क्वेश्चन, छठा क्वेश्चन और सातवां क्वेश्चन। अब इन सभी क्वेश्चंस में यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ कि कौन से क्वेश्चन आपके 2025 के एग्जाम के लिए भी इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। तो ये जो आपका दूसरा वाला क्वेश्चन है जिसमें हमसे मोललता की इकाई पूछ रखी है, तो ये हमारा टॉपिक मोस्ट इंपॉर्टेंट है, मोललता भी और मोलरता भी। तो दोनों टॉपिक्स को आप जरूर तैयार कर लेना, ये आपके 3 नंबर में भी आ सकते हैं और 4 नंबर में भी आ सकते हैं। उसके बाद ये जो हमें तीसरा क्वेश्चन दे रखा है जिसमें हमसे वैद्युत ऋणात्मकता की परिभाषा पूछ रखी है, ये भी हमारा इंपॉर्टेंट टॉपिक है, तो इसको भी आप एक बार पढ़ लेना, 2 नंबर में भी आपका ये आ सकता है। और इस तरीके का क्वेश्चन आपका हर साल आता है, कभी हमसे बढ़ते हुए क्रम में पूछ लेता है, कभी हमसे घटते हुए क्रम में पूछ लेता है, लेकिन आता जरूर है हमारा ये। अब देखते हैं हम इसमें आगे और क्वेश्चंस को। यह 8वां क्वेश्चन, 9वां क्वेश्चन, 10वां क्वेश्चन, 11वां क्वेश्चन और 12वां क्वेश्चन। अब इन सभी क्वेश्चंस में भी मैं यहाँ पर आपको बता देता हूँ कि कौन से क्वेश्चन आपके 2025 के एग्जाम के लिए भी इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। जैसे कि मैंने आपको वीडियो की स्टार्टिंग में ही बताया था कि ये समावयवता वाला जो टॉपिक है इसको आप ढंग से पढ़ लेना। यहाँ पर आप देख भी सकते हैं कि ये हमारा 1 नंबर में भी आया हुआ है क्वेश्चन, और अब यहाँ पर देख लें 2 नंबर में भी आया हुआ है। मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है हमारा, इसको आप जरूर पढ़ करके जाना। ऐसे ये जो हमें 2 अभिक्रियाएं दे रखी हैं, वुर्ट्ज अभिक्रिया और बी कार्बोक्सिलीकरण अभिक्रिया, जो कि आपको यहाँ पर दिख रही होंगी। हमें यहाँ पर इनकी केवल रासायनिक समीकरण लिखनी है, दोनों ही रिएक्शन हमारी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, तो इनको आप जरूर पढ़ करके जाएं। और ये जो इसका 11वां क्वेश्चन है जिसमें हमसे पी और डी ब्लॉक के जो तत्व होते हैं उनका सामान्य इलेक्ट्रॉनिक विन्यास पूछ रखा है, ये भी आपका इंपॉर्टेंट टॉपिक है पी ब्लॉक और डी ब्लॉक के तत्व वाला, तो इसको भी आप ध्यान से पढ़ लेना क्योंकि इस चैप्टर में से भी ज़्यादातर क्वेश्चन हमारे लॉन्ग क्वेश्चन में आ जाते हैं। अब यह हमारा क्वेश्चन नंबर 13, क्वेश्चन नंबर 14 और क्वेश्चन नंबर 15। अब इन तीनों क्वेश्चंस में मैं यहाँ पर आपको बता देता हूँ कि कौन से क्वेश्चन हमारे ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं 2025 के एग्जाम के लिए। ये जो मैं अनुनाद पूछ रखा है ये टॉपिक ही हमारा मोस्ट इंपॉर्टेंट है, तो आप इस टॉपिक को ज़रूर तैयार कर लेना, ये आपको 2025 के एग्जाम में मिल जाएगा। ऐसे ये जो हमसे हुंड का नियम पूछ रखा है, ये नियम भी हमारा मोस्ट मोस्ट इम्पोर्टेंट है। इनको तो आप हाथों हाथ अभी तैयार कर कर रख ले क्योंकि ज़्यादा टाइम अभी नहीं है। और ये जो मैं आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर दिखा रहा हूँ इसको तो आप पूरा ही तैयार कर लें। जो क्वेश्चन मैं आपको बता रहा हूँ उनको आप ढंग से पढ़ करके जाना, उनके चांसेस ज़्यादा हैं आने के। Question number 16, question number 17, question number 18 और क्वेश्चन नंबर 19। अब इन सभी क्वेश्चंस में से भी मैं यहाँ पर आपको बता देता हूँ कि कौन से हमारे क्वेश्चंस 2025 के एग्जाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। ये जो हमसे ऑक्सीकरण संख्या पूछ रखी है ये हमें निकालने के लिए अक्सर पूछी जाती है एग्जाम में, और क्वेश्चन में हमसे किसी भी तत्व की ऑक्सीकरण संख्या निकालने के लिए बोली जा सकती है। सबसे पहली बात, आपको ऑक्सीकरण संख्या निकालनी आनी चाहिए कि हम ऑक्सीकरण संख्या किस तरीके से निकालते हैं। ऐसे ही जो इसका 18वां क्वेश्चन है जिसमें हमसे पूछ रखा है इलेक्ट्रॉन स्नेही और नाभिक स्नेही, ये हमारे क्या होते हैं, इनको हमें उदाहरण सहित बताना है। 3 नंबर के लिए भी और 4 नंबर के लिए भी बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, तो आप इस क्वेश्चन को जरूर तैयार करके जाएं। और ये जो हमसे तीनों अभिक्रियाएं पूछ रखी हैं जिसमें हमें बेंजीन से पी नाइट्रो ब्रोमोबेंजीन, बेंजीन से पी नाइट्रो टोलुइन और बेंजीन से ही एसिटोफिनोन बनाना है। ये तीनों ही हमारे परिवर्तन मोस्ट इंपॉर्टेंट है, तो इनकी अभिक्रियाओं को आप जरूर पढ़ करके जाना, ये आपके 2025 के एग्जाम में आ सकती हैं। Question number 20, question number 21, question number 22 और क्वेश्चन नंबर 23। तो इसमें ये जो आपका 22वां क्वेश्चन है जिसमें हमें यहाँ पर कारण लिखने हैं, इस तरीके के क्वेश्चन आपके जरूर पूछे जाते हैं। जितने भी आपके कारण वाले क्वेश्चन हैं उनको आप जरूर तैयार कर लेना। और जो इस पेपर में हमें दोनों कारण वाले क्वेश्चन दे रखे हैं इनको तो आप जरूरी पढ़ लेना कि इनके क्या कारण होंगे। और साथ में जो हमें 21वां क्वेश्चन दे रखा है जिसमें हमें परमाणु में अयुग्मित इलेक्ट्रॉनों की संख्या को बताना है। इसको भी आप पढ़ लेना, फ्री के नंबर आपके ऐसे ही पक्के हो जाएंगे, क्योंकि इस तरह के क्वेश्चंस में हमें ज़्यादा लिखना नहीं पड़ता है और एग्जाम में आपको आराम से पूरे नंबर मिल जाएंगे। और ये हमारा इसका 24वां क्वेश्चन। इस क्वेश्चन में शायद हमें दो क्वेश्चन दे रखे हैं, बाकी क्वेश्चन मैं इसका आपको आगे दिखा देता हूँ। यहाँ से आप इस क्वेश्चन को नोट कर लेना, जो कि आपको दूसरा क्वेश्चन यहाँ पर दिख ही रहा होगा। और ये हमारा इम्पोर्टेंट है, आप इसको जरूर तैयार करके जाएं। और ये आपका 2 नंबर में अलग से भी आ सकता है। अगर आपसे ये क्वेश्चन नहीं आता तो इसके अथवा में भी हमें 2 क्वेश्चन दे रखे हैं, आप इनको भी कर कर आ सकते हैं। और एक क्वेश्चन आपका IUPAC नाम वाला भी आएगा, तो IUPAC naming आपसे करनी आनी चाहिए। ऐसे ही है इसका 25वां क्वेश्चन, और इसमें भी हमें 2 क्वेश्चन ही दे रखे हैं। एक क्वेश्चन हमारा 1 नंबर का है और एक क्वेश्चन हमारा 3 नंबर का है, और दोनों ही क्वेश्चन हमारे मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट है। और ये जो हमारे पास दूसरा वाला क्वेश्चन है खा वाला, जिसमें हमें CP और CV में संबंध बताना है, ये तो हमारा हर साल ही ज़्यादातर रिपीट होता रहता है, तो आप इस क्वेश्चन को तो जरूरी तैयार कर लें। यह आपका 3 नंबर में भी अलग से आ सकता है, और यहाँ पर भी आप देख लें 3 नंबर में ये पूछा गया है। अब देखते हैं हम इसके लास्ट क्वेश्चन को, जो कि हमारा है 26वां क्वेश्चन, जो हमारा होता है केस study टाइप में, जो कि आपको यहाँ पर दिख ही रहा होगा। इसमें हमें एक पैराग्राफ दे रखा होगा और उसी से रिलेटेड यहाँ पर हमें कुछ क्वेश्चंस दे रखे होंगे, जिनके आंसर हमें इसी पैराग्राफ में से बताने हैं। तो पहले आप यहाँ से इन क्वेश्चंस को नोट कर लें। क्वेश्चन आपको यहाँ पर दिख रहे होंगे, जिसमें से हमारा 2 क्वेश्चन 1 नंबर के हैं और एक क्वेश्चन हमारा 2 नंबर का है। अब इनके आंसर हमें जो ऊपर पैराग्राफ दे रखा है उसी में से बताने हैं। तो ये क्वेश्चन हमारे यहीं तक था। क्वेश्चन मैंने आपको इसके पहले ही बता दिए थे। और ये जो आपका केस study वाला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 26, ये आपका जो बुक में चैप्टर है उसमें से किसी भी चैप्टर में से आ सकता है, इस बात का भी आप ध्यान रखना। तो ये था हमारा chemistry का 2024 का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर, और जो क्वेश्चंस हमारे 2025 के एग्जाम के लिए भी मोस्ट इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं वही मैं यहाँ पर आपको बता चुका हूँ। एक बार फिर कह रहा हूँ कि आप इस प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर को chemistry के 2025 के एग्जाम के लिए ज़रूर तैयार करके जाना। और अगर आपको किसी भी क्वेश्चन में कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट कर कर पूछ लेना।
तो ये था हमारा उत्तराखंड बोर्ड class 11th वालों का 2024 का chemistry का पेपर, जो कि मैं यहाँ पर आपको दिखा चुका हूँ। और इस पेपर के किसी भी क्वेश्चन में अगर आपको कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट कर कर पूछ लेना। और अगर आपको इसकी सोल्यूशन वीडियो भी चाहिए हो तो आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना और ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट कर कर हमें बता देना। और अगर आपको class 11th के किसी और सब्जेक्ट का भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर चाहिए हो तो आप इस वीडियो में कमेंट कर देना, तो मैं उस सब्जेक्ट के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर के ऊपर जल्द से जल्द वीडियो लेकर के आ जाऊंगा। और ये वीडियो अगर आपके एग्जाम के लिए थोड़ी सी भी हेल्पफुल रही हो तो सबसे पहले जाकर आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें और सबसे महत्वपूर्ण बेल आइकन को ऑल पर प्रेस कर लें, जिससे क्या है मैं जब भी इसी तरीके से और भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर और उनके सोल्यूशन के ऊपर वीडियो अपलोड करूं तो उसकी नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले जा सके। तो मिलते हैं फिर हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप इस वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, कमेंट कर कर हमें ज़रूर बताएं कि आपको किसी और सब्जेक्ट का ही प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर चाहिए या नहीं चाहिए। और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें और नेक्स्ट वीडियो का वेट करें।